नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27, 28 और 29 जनवरी तुला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुती अच्छे ख़बर लेकर आए हैं जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि आने वाले दोस्ते तीन दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में बहुती बड़ी घटना होने वाली है जिहां दोस्तों जिनने अगर आप सुन लेंगे तो दोस्तों आपके भी होस उड़ जाएंगे आप सभी को बता दें कि दोस्तों यह शमय आने वाले दोस्ते तीन दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में जो भी आपके दूसमन हैं जो भी आपको पिछले समय बहुती ज़्यादा परेशान किये हैं जिनने दोस्तों आपको जीने की मुहुलत तक भी नहीं दी जिन से आप अपने जीवन की भीख मांग रहे थे जिनके कारण दोस्तों आपने बहुत सारी जीवन काल में किलते भरी जिन्दिकी जीए हैं अपने खुशियों को त्याग दिया जिन लोग आपको परेशान करते आ रहे थे जो लोग आपके जीवन काल में आपको खुश नहीं देखना चाहते थे दोस्तों अब उन लोगों को सजा मिलने वाली हैं जिहां दोस्तों और यह सजा स्वें भगवान महाकाल उन सभी लोगों को देने वाले हैं और दोस्तों इनकी इस सबसे बड़ी सजा होगी आपकी तरकी आपकी कामियाबी और आपकी मिलने वाले खुश खबरी जिहां दोस्तों अब भगवान महाकाल आपको आने वाले दो से तीन दिनों के अंदर बड़े बड़े खुश खबरियां देंगे बड़े बड़े सफलताय देंगे और आपको भी सांत नहीं बेठना है जिहां दोस्तों दोसे तीन दिनों के अंदर भगवान महाकाल का आशिरवात आप से वेके जीवनकाल पर चलने वाले हैं बहुत सारे खुश खबरियां मिलेंगे यसे बहुत सारे बड़े बड़े बदलाब होंगे और दोस्तों यह समय आपक कोई ना कोई सड़ी अंतर जरूर रचेंगे वे दोस्तों आपकी काम्यावी देख नहीं पाएंगे एसे में दोस्तों दोसे तीन दिनों के अंदर आपको कौनशी विशे शाबधानिया रखने होंगे कौनशी बड़ी खुश खबरियां मिलने वाले हैं शाती दोस्तों यह दोस्तों आपको कौनशी वक्त उपाय करने हैं जिनने एक मातर कर लेने से दोस्तों आप सभी के जीवन काल में इतना बड़ा परिवर्तन होगा कि दोस्तों उन जलने वाले लोगों से भी आपको छूटकारा मिलेगा साती महाकाल इस उपाय से पहुती ज़्यादा प्रसन ह कि दोस्तों इन उपायों को जरूरे किजिएगा जिहां दोस्तों और सभी बातें इस इस वीडियो में गेरी तरीके से ग्रह गोचर पर आधारित है इन्हें अन तक देखिएगा उसे पहले दोस्तों जो भगवान महाकाल के सच्छे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराशा लाइक अवश्य करें और कमेंड बॉक्स में तीन बार जय महाकाल जय महाकाल जय महाकाल जरूलिक दें भगवान महाकाल का नाम एक मंतर से कम नहीं है महाकाल आपके सभी संकाटों स एक इक्षा सक्ति जागरित होगी कि एक बार ठाकूर जी और राधाराने रास के वाज निधिवन से वापिस आ रहे थे। जब ठाकूर जी ने इसका कारण पूछा तो राधाराने ने बहुत सुन्दर जवाब दिया कि जो एक बार मेरे चरणों में लग जाए मैं उसे कभी दूर नहीं करती। कौन कौन से बड़े शफलताएं आपको याश्य में देने वाले हैं। साथी कौन से विशेश बातों को इन दो से तीन दिनों के अंदर आपको ध्यान रखना होगा। ताकि दोस्तों कोई भी समसिया आने से पहले खात्म हो जाए। और दोस्तों भगवान महाकाल प्रशन हो जाए। अब अपने विवेक और समाजदारी दोरा महत्पून उपलेब्दी हासिल करेंगे। कोई परपट्री समय दे काम भी बन शकता है। कई भी निवेश करने के लिए समय बहुती अनुकुल है। निकट भविस में फायदा होगा। तार्मी गति विदियों में भी आस्था बढ़ेगी। ताति साथ अपनी योजना को क्रियावेंद करने का उचित समय है। अपनी योगता को पाचाने। आज आपके साथ कुछ एसी सुख़त घटना होगी। जिसे आप खुद भी आसर चकीत रह जाएंगे। गर में महमानों की आवाज आही रहेगी। ता आपसे मेल मिलाप सबको खुशी परदान करेगा। ग्रेह गोचर आपके लिए कोई शूब अफशर परदान करने वाला है। जो की भाविस में बहुती लाबदायक साबित होंगे। परतिस्टित लोगों से मुलाकात लाबदायक और समान चनक रहेगी। ता आपका व्यक्तित में भी निखार आएगा। गर के रख रखाव समन्दी वस्तों की शोपिंग भी होगी। दोस्तों आपका ग्रेह गोचर बहुती अनकुल बना हुआ है। सिर्फ उचित समय पर उचित निर्ने लेने की जुरत है। या समय आप जितना परिश्रम करेंगे उसे के आनुरूप आपको उचित परनाम भी हासिल होंगे। विद्यार्थियों को भी पड़ाई से समय पर उचित कोई शमश्या दूर होगी। आपके अंदर सक्या विहम जैसी इसती उत्पन हो सकती है। और इसी की वज़े से समय पर उचित ध्यान देने की जुरत है। लापरवाई ना करें। वेबसाइक गत्य विद्यां अपने देख रेक में ही करवाएं। कर्मचारियों का भी उचित सहीव रहेगा। कर्मचारी आपके योज़ना को लिग भी कर सकता है। यह शमय अपने काम के परती और अधिक मनन चिंतन करने की जुरत है। दोस्तों इन तीन दिनों का शमय आपके लिए 32 ता करत्मक रहेगा। अपने वैब साइक परती देतियों की गरती विदियों के परती बिलकुल ही लापारवाही ना करें। आपकी समझ और सुजबूज से कारस्तल पर लिए गए ठोस निने बहतरिन शावित होंगे। और काम्याभी भी मिलेगी। अपने काम करने का तरीका किसी को शेयर न करें। उहें दोस्ता आपके लाव लाइप के बारे में बात करें। तो घर परिवार में शुकुन भरा वातारों रहेगा। पती पतने के बीच रोमांटिक समन्द बने रहेंगे। जीवन साथी दिथा परिवार जनों का आपके पूर्ण शाहयोग रहेगा। प्रेमी प्रिमिका को मुलकात का आफसर सुलब हो शकता है। कमी नहीं होगी शोमार के दिन भगवान शिप के मंदिर में जाकर दूद मिस्तिरित चल भगवान भोलेनात के सीवलिंग पर अरपन करें तथा अभिमांतरित रुखद्राश की माला से ओम शोमेशराय नमाका 108 बाट जाप करें अर्थात एक माला करें और दोस्तों उस दिन प भागे साली रंग नीला है और भागे साली अंक छे है दोस्तों भगवान महाकाल का अशिरवात आपसे विको प्राप्त हो सच्ची दिल्शे कमेंड बॉक्स में जै महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवार